नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel mission one way में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग टॉपिक लाए हैं SSA 2001, मतलब सर्व शिक्षा अभियान 2001। ये बहुत ही B.Ed का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे जो एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनता है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग। सर्व शिक्षा अभियान क्या है, सर्व शिक्षा अभियान को क्यों लाया गया, इसका उद्देश्य क्या थे, इसके क्रियान्वयन क्या थे, इसके लाने का जो है क्या क्या सशक्त और सुझाव बने, इसके बारे में हम आज बात करते हैं। तो सर्व शिक्षा अभियान ये 2001 में लाया गया था, ठीक है। तो ये सर्व शिक्षा अभियान 2001, ठीक, SSA उसको बोलते हैं हम लोग, सर्व शिक्षा अभियान, ठीक। इसका रूपरेखा में हम लोग देखते हैं, पहले हम लोग इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, प्रस्तावना। सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्य, क्या उद्देश्य रहा, सर्व शिक्षा अभियान का क्रियान्वयन क्या इसके कार्य रहे, ठीक है। सर्व शिक्षा अभियान के सशक्त तथा प्रभावी बनाने का सुझाव, इसको जो है बहुत ज़्यादा सशक्त और प्रभावी बनाए, इसके लिए जो है क्या क्या सुझाव दिए, और लास्ट में हम लोग इसका निष्कर्ष देखेंगे। तो आइए इसका प्रस्तावना हम लोग देखते हैं। प्रस्तावना में क्या है, भारत विश्व के सबसे बड़ी शिक्षा व्यवस्था में एक होने पर भी सर्वाधिक अर्थात कुल जनसंख्या का 22% है। मतलब ये कहा गया कि भारत जो है विश्व में सबसे बड़ी जनसंख्या का जो है बड़ा देश है, ठीक कहा गया है। उसमें से भी जो है साक्षरता का अगर बात करें तो कुल जनसंख्या का वो कितने प्रतिशत भारत, भारत में साक्षरता है, 22% लोग ही जो है वो क्या है, शिक्षित हैं, ठीक है। दूसरा नंबर पॉइंट में है 1950 ईस्वी में देश का संविधान लागू हुआ, जिसके अनुच्छेद 45 में कहा गया कि 14 वर्ष तक के सभी बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा। ये बात कहा गया था 1950 में जब देश लागू हुआ था, देश का जो संविधान लागू हुआ था, उसी समय जो है ये बात अनुच्छेद 45 में कही गई थी कि 14 वर्ष तक के सभी बालकों को है ना निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा दिया जाएगा, ठीक। तीसरा नंबर पॉइंट क्या कहा जाता है सर्व शिक्षा अभियान में कि सरकार के अनेक प्रयासों के बावजूद इनमें असित सफलता प्राप्त नहीं हुई। मतलब सरकार जो है कई सारे प्रयास किए, बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने लगे, ठीक है, फिर भी सरकार को जो है इस प्रयास से जो है कई सारे जो है प्रयास से जो है सफलता नहीं मिली, यानी कि देश को जो है साक्षर करने में सफल नहीं बने, ठीक है। आगे देखते हैं, अतः केंद्र सरकार एवं मानव संसाधन विकास मंत्रालय के संयुक्त प्रयासों से सर्व शिक्षा अभियान 2001 प्रारंभ कर दिया गया। इस प्रकार जो है केंद्र सरकार और मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने मिलकर सर्व शिक्षा अभियान को जो है 2001 में क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया, ठीक है। जिसकी शुरुआत कौन किया था, अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा की गई थी। जिसकी शुरुआत जो है अटल बिहारी वाजपेयी जो है उस समय इसकी शुरुआत किए थे, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्य, इसके क्या क्या उद्देश्य रहे।
पहला नंबर उद्देश्य यह है कि 2010 तक 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को उपयोगी शिक्षा प्रदान किया जाए। ये उसका उद्देश्य था सर्व शिक्षा अभियान का, SSA का ये उद्देश्य था कि 2010 तक जो है 6 से 14 वर्ष तक के जितने भी बालक हैं सभी को जो है शिक्षा प्रदान करना है, ठीक। दूसरा नंबर पॉइंट ये है कि 2003 तक सभी विद्यालय शिक्षा गारंटी केंद्र वैकल्पिक स्कूल के सभी बच्चों को स्कूल में होना चाहिए। मतलब यहाँ पे ये बात कही गई है 2003 तक जो है जितने भी विद्यालय हैं, ठीक है, उसको जो है केंद्र गारंटी केंद्र वैकल्पिक स्कूल के सभी बच्चों को स्कूल में होना चाहिए। जितने भी स्कूल हैं उसमें जो है सभी बच्चों का जो है नामांकन होना चाहिए उसमें, ठीक है। तीसरा नंबर पॉइंट में ये उद्देश्य था कि 2010 तक सभी बच्चों को 8 साल की स्कूली शिक्षा पूरा करना है। 2010 तक जो है जितने भी बच्चे हैं उसको जो है 8 साल तक की मतलब मिडिल स्कूल तक की शिक्षा जो है उसको क्या करना है, पूरा करना है, ठीक है। और चौथा नंबर पॉइंट में है कि 2007 तक सभी बच्चे 5 साल की प्राथमिक शिक्षा पूरा करना है। 2007 तक जो है सभी बच्चों को जो है 5 साल की जो प्राथमिक शिक्षा होती है उसको जो है क्या करना है, पूरा करना है। छठा पांचवा नंबर पॉइंट है जीवन के लिए शिक्षा पर बल देते हुए संतोषजनक गुणवत्ता में प्रारंभिक शिक्षा पर जोर देना है। मतलब बालकों को जो है प्रारंभिक शिक्षा देते हुए जो है उनको जो है क्या करना है, आगे बढ़ाना है। दो हज़ार छठा नंबर में है 2010 तक सार्वभौमिक शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करना है। जो है 2010 तक जो है सार्वभौमिक शिक्षा वैसे शिक्षा को कहते हैं जिसमें बालकों को जो है सर्वांगीण विकास किया जाता है, तो उसको हम लोग सार्वभौमिक शिक्षा कहते हैं। उसको जो है लक्ष्य को क्या करना है, पूरा करना है। और सातवां नंबर पॉइंट ये इसका उद्देश्य रहा SSA का कि कंप्यूटर शिक्षा को प्रोत्साहित करना है। स्कूल में जो है विद्यालय में बालकों को कंप्यूटर शिक्षा भी देना है। यहाँ तक हम लोग इसका उद्देश्य को देखें। फिर है सर्व शिक्षा अभियान के SSA के क्रियान्वयन, इसका क्या क्या कार्य हुए, ठीक, इसमें क्या क्या से कार्य हुए इसको हम लोग देखते हैं। पहला कार्य हुए कि निःशुल्क पाठ्य पुस्तक वितरण, मतलब विद्यालय में जो है 1 से 8 तक जो है विद्यालय में निःशुल्क जो है पाठ्य पुस्तक को देना है, किताबें जो है विद्यालय में निःशुल्क देना है, कोई भी जो है उससे पैसा नहीं लेना है। सर्व शिक्षा अभियान के सफलता हेतु 1 से 8 तक के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग के बालक और समस्त बालिकाओं हेतु निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध कराई जाती है, ये इसका कार्य रहा, ठीक है। दूसरा नंबर कार्य ये रहा शिक्षण अधिगम उपकरण, है ना, टीचिंग लर्निंग मटेरियल को जो है, यानी कि शिक्षण अधिगम मटेरियल मतलब हुआ कि बच्चों को जो है शिक्षण से संबंधित जो भी उपकरण आते हैं उसको जो उपलब्ध कराना है। आश्रित बस, बस्ती, बस्तियों में मानव नवनिर्मित विद्यालय हेतु विद्यालय स्थानानुसार धनराशि उपलब्ध कराना है। जो भी नए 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 विद्यालय खोले जाते हैं जहाँ पे विद्यालय नहीं है, तो उन सभी विद्यालयों में जो है शिक्षण अधिगम उपकरण जो है उपलब्ध कराना है ताकि बालक जो है उन उपकरणों की मदद से सीख सके, ठीक है।
तीसरा नंबर पॉइंट ये है कि प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना करना है। मतलब सर्व शिक्षा अभियान का ये तहत हुआ कि जहाँ पे ज़्यादा आबादी वाले जगह हैं, है ना, तो वहाँ पे जो है हर एक किलोमीटर पे जो है सर्व हर एक किलोमीटर पे जो है प्राथमिक विद्यालय और हर एक दो किलोमीटर पे जो है माध्यमिक विद्यालय स्थापित करना है, ठीक है। ये सर्व शिक्षा अभियान का जो है उद्देश्य था, इसका कार्य था कि प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना हेतु तीन सौ की आबादी और परिषदीय विद्यालय में डेढ़ किलोमीटर की परिधि के बाहर स्थित बस्तियों को अनुसूचित मानते हैं। यहाँ पे डेढ़ किलोमीटर दिया गया है, लेकिन जो है आंकड़ा एक किलोमीटर का रखा गया है। एक किलोमीटर के अंदर में जो है हर एक किलोमीटर के अंदर जो है घनी आबादी वाले क्षेत्रों में जो है एक प्राथमिक विद्यालय और दो किलोमीटर के अंदर में जो है एक माध्यमिक विद्यालय जो की स्थापना करनी है, ठीक। चौथा नंबर पॉइंट है अभिनव क्रियाकलाप। अभिनव क्रियाकलाप क्या है? अभिनव क्रियाकलापों में स्कूल में लागू करने में छः से चौदह वर्ष के सारे बच्चे लाभान्वित होते हैं एवं ये कार्यक्रम प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने की प्रक्रिया और समुदाय की सक्रिय भागीदारी के रूप में क्षेत्रीय व लैंगिक असमानता को कम करने की दिशा में उत्प्रेरक की भूमिका अदा करते हैं। मतलब अभिनव क्रियाकलाप का मतलब ये हुआ कि छः से चौदह वर्ष तक के सभी बालक इससे लाभान्वित होंगे और क्षेत्रीय विद्यालय रहे जिसमें लैंगिक असमानता की जो है भावना बालकों में जो है कम उत्पन्न होना चाहिए, ठीक है। इसी में है कि इसी से जुड़ी हुई ये पॉइंट है कि अभिनव योजनाओं के अंतर्गत क्रियान्वित कार्यक्रम आते हैं, जैसे बचपन की देखभाल, बालिका शिक्षा, कंप्यूटर शिक्षा, एस टी एस सी शिक्षा होनी चाहिए, ठीक है। पांचवा नंबर पॉइंट है समेकित शिक्षण। समेकित शिक्षण क्या होते हैं? विशेष आवश्यकता वाले बच्चे के प्रभावी शिक्षण हेतु अध्यापक प्रशिक्षण, वैकल्पिक शिक्षा उपकरण वितरण और समृद्ध कैंप आदि की व्यवस्था करनी चाहिए। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग देखते हैं सर्व शिक्षा अभियान को सशक्त तथा प्रभावी बनाने का सुझाव। इसको जो है सशक्त एवं प्रभावी बनाने का सुझाव क्या क्या था? पहला पॉइंट है कि आंकड़ों के संग्रहीकरण विश्लेषीकरण को प्रयोग करने हेतु मजबूत बनाना। जो भी आंकड़े होते हैं उसको जो है संग्रह करना है और उसको क्या करना, विश्लेषण करते हुए जो है उसको जो है क्या करना ना, मजबूत बनाना है। दूसरा नंबर पॉइंट है बच्चों की शिक्षा में रुचि बनाए रखने के लिए क्लासरूम प्रक्रियाओं को अधिक गहराई से समझकर और गुणवत्तापूर्ण सुधार लाने के प्रयास करना चाहिए। क्लासरूम की व्यवस्था जो है बेहतरीन ढंग से करनी चाहिए, ठीक है। तीसरा नंबर पॉइंट में क्षमता निर्माण की दिशा में प्रयास करना ताकि सभी अधिकतम उपलब्धियों को प्राप्त किया जा सके, ठीक है। चौथा नंबर पॉइंट है समुदाय की भागीदारी बढ़ाई जाए, ठीक है। पांचवा नंबर पॉइंट है बाल आंकड़ों के संग्रहीकरण विश्लेषीकरण का प्रयोग करने हेतु मजबूत बनाना है। तो यहाँ तक हम लोग देखिए सर्व शिक्षा अभियान के जो है सशक्त और प्रभावी बनाने का सुझाव थे, ठीक है। फिर उसके बाद है सर्व शिक्षा अभियान के क्रियान्वयन, इसके कौन कौन जो है क्रियान्वयन थे वही सब पॉइंट को जो है हम लोग यहाँ लिखे हैं। तो इसको हम देखते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान के क्रियान्वयन क्या क्या थे। पहला है बालिका शिक्षा, है ना, बालिका शिक्षा होना चाहिए। बालिका विद्यालय में जो है लड़कियों को भी जो है शिक्षा के प्रति जो है क्या करना चाहिए, जागरूक करना चाहिए सर्व शिक्षा अभियान के। दूसरा है अध्यापक प्रशिक्षण। अध्यापक प्रशिक्षण का मतलब होता है कि जो भी जो भी अध्यापक इस विद्यालय में जो है नियुक्त किया जाएंगे उसको जो है ट्रेनिंग करने के साथ, ट्रेनिंग करने के बाद जो है विद्यालय में क्या करना है, प्रशिक्षण देने के बाद जो उन्हीं अध्यापकों को जो है विद्यालय में क्या करना है, उसको जो है नियुक्ति करना है। शैक्षिक अनुदान, विद्यालय में शैक्षिक अनुदान के प्रति जागरूक रहना है। शिक्षा अधिगम उपकरण है ना, शिक्षा अधिगम उपकरण मतलब विद्यालय में जो शिक्षा से संबंधित जो भी उपकरण आते हैं उसको जो है क्या करना है, प्रोवाइड कराना। अभिनव क्रियाकलाप होना चाहिए, निःशुल्क पाठ्य पुस्तक का वितरण होना चाहिए, दूरस्थ शिक्षा होना चाहिए, दूरस्थ डिस्टेंस एजुकेशन होना चाहिए और प्राथमिक विद्यालयों की स्थापना होना चाहिए। तो यहाँ पे सर्व शिक्षा अभियान के क्रियान्वयन थे। और लास्ट में हम लोग इसका निष्कर्ष देखते हैं। निष्कर्ष में क्या है कि निष्कर्ष में ये देखते हैं कि अतः यह स्पष्ट है कि सर्व शिक्षा अभियान शैक्षिक गतिविधियों को सदृढ़ भूमिका निभा रही है, जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार की अपनी भागीदारी से के द्वारा जो है सर्व शिक्षा अभियान को क्या किया जा रहा है, सफल बनाया जा रहा है। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग को जो सर्व शिक्षा अभियान यानी कि SSA 2001 समझ में आ गया होगा। इसी तरह से मेरे चैनल पर बने रहे, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर सभी दोस्तों तक करें। फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।